एक साढ़े तीन साल के बच्चे ने खेलते खेलते बैटरी सेल की बटन को निगल लिया, जिसको शेगांव के निजी डॉक्टर ने सफलतापूर्वक निकाला है।
बताया जा रहा है कि बच्चे ने बैटरी सेल की बटन पेट के निकल जाने पर उसके पिता ने उसे उपजिला अस्पताल शेगांव लाया गया था, लेकिन उसे शासकीय अस्पताल अकोला रेफर किया गया। इस पश्चात परिजनों ने बच्चे को शेगांव के प्रकाश चिल्ड्रन अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं निजी प्रकाश चिल्ड्रन अस्पताल के संचालक बाल रोग तज्ञ डॉक्टर सचिव सांगले ने बच्चे पर इलाज शुरू किया। सबसे पहले उसका एक्सरे किया गया, जहां एक्सरे में बैटरी सेल की बटन अन्य नलिका में अटकी हुई बताई गई। इस बैटरी बटन सेल में घातक केमिकल रहता है। अन्न नलिका में जाते ही सेल का विघटन शुरू हो जाता है। अगर उसे निकालने के लिए दो घंटे से ज्यादा समय लगा तो अन्न नलिका को कुछ छेद होकर मरीज की जान को खतरा बन जाता। इतना ही नहीं तो हमेशा के लिए अन्न नलिका में व्याधिग्रस्त हो जाने की बात कही जा रही। इसलिए बच्चे को अकोला मेडिकल रेफर कर दूरबीन से सेल निकालने की सलाह दी गई थी, लेकिन परिजनों ने समय को महत्व देते हुए शेगांव के प्रकाश चिल्ड्रन अस्पताल के डॉक्टर को इलाज करवाने की विनती की, जहां निजी अस्पताल के डॉक्टर ने शक्ल लगाकर पेशाब की जगह उपयोग में लाने वाली फॉलिस कैथेटर का उपयोग बलून कैथेटर जैसा करके बैटरी सेल बटन निकालने का निर्णय लिया गया। मरीज बच्चे को कोई भी प्रकार की एनेस्थीसिया एवं सर्जरी नहीं करते हुए मुंह से कैथेटर डालकर सेल की बटन तक कैथेटर ढकेलते गए। बाद में कैथेटर की टोक को बलून जैसा फुगाया गया। उस कैथेटर को जैसे ही धीरे-धीरे निकाला गया तो बैटरी सेल की बटन सफलतापूर्वक निकल गई। डॉक्टर द्वारा परिजन को बताया गया कि बैटरी सेल की केमिकल विघटन की क्रिया शुरू होने से उसके बाहरी हिस्से में लाल कलर का विशिष्ट द्रव जमा हो रहा था। उस पश्चात मरीज बच्चे को आधा घंटा निगरानी में रखकर उसे छुट्टी दी गई। BCN news के लिए खापरखेड़ा से दिलीप कजबे की रिपोर्ट।